आदमगर जनपर्ट के महराज गंज शित्रान तर्गत युगप की हुई हत्या की घटना का सफल अनावरन प्रकाश में आया है बता दे दिना 5 अगस्ट 2024 को आवेदक सतीश चंद मिश्रा निवासी नरोत्तम पूर ने थाना महराज गंज पर प्रार्थना पार्थ दिया कि उ आदी मुकदमा सतीश चंद मिश्रा की तहलीर पर थाना महराज गंज पर मुकदमा दर्जकर विवेचना प्रभारी नेरीक्षक महराज गंज राजीव कुमार मिश्रा सौंपा गया। अभियुक के पिता शीतला प्रषाद मिश्रा ने इमृतक प्रभात मिश्रा की मां के नाम 2.5 विस्ता जमीन की रजिस्ट्री कर दिया था तथा हाल ही में शून एक जमीन के सुलह होने पर प्रभात मिश्रा के परिवार को 10 लाख रुपे मिले थे तथा अभियुक को कोई अभियुक के उम्र है वो अपने दादा के घर से अपने घरक पर निकला था और उसके बाद उसके रास्ते में गाया हो गया इसकी तत्काल जिठाना प्रभारी के द्वारा गटना इस्तितर नेक्शन किया गया और इसमें गुंशुत की धर्ज की गई अगले दिन प्रसांत मिस्रा है उनकी डेट वोडी है उनके पुराने घर के जो वहीं घर के पास में है उसके आहते में बाउंडरी वोल के अंदर पर मिली और उसके बार मैं इसमें दो लोगों किलाप में वाइस्तवा में जो तहरीर प्राफ्त होई थी एक कृष्ण चंद मिस्रा है और दूसरे पुत्र है और यह वहीं उसी गाउं के रहने वाले हैं इनके दूर के रिस्तदार है उसी पे हमारी टीम है इसमें लगतार इसमें चुकी गटना थोड़ी सी सतरीक लगई थी कि लड़का अपने दादाजी के घर से अपने घर जाने के लिए निकला और उसके बाद में रास इसको मुकदमा पंजिकरत किया गया उसके बाद में इसमें टीम है कि पोस्ट माटम रिकोर्ट है उसमें जो जो प्रशांत मिस्रा उनके जो चाचा है राम-चंदर मिस्रा इनका इसमें नाम प्रगास में आया है और जब इन से संदेग आदार पर उनके पूस्टाच किया गया तो फिर इनके द्वारा जो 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 पिता जी है मतलब जो मृतक है उनके जो दादा है उसके द्वारा जो मृतक को काफी प्यार हो करते थे तो कुछ इनको लग रहा था कि उनके जो दादा के नाम को प्रपर्टी है वो मैं की माता की नाम पर जमीन कर दी थी, इसको यह रहता था कि मर। मिर्टकक जमीनि विवात कि 3 परसंट चल रहा जिसमें की मर। पिता के दौरा केस है उसको बापस ले लिया और इसको यह संदेः था कि उसको इन्होंने कंप्रमाइज किया है उसमें भी इन्होंने पैसा लिया करीब 10 लाग रुपए जिसमें से भी इसको इससा नहीं मिला इनी सब चीजों के दिमाग में चल रही थी इसके उसमें जैसे ही जो मृतक है जो अपने दादा के गर से निकलाया तो यह पीछे पीछे आया और उसको बैका के और पुराना इनका घर था वहां पर ले गया और ले जाके इससे सारी चीजों को बरें जानकारी करना चाहा जो उसके चैरे पे उसके सिर पर कई प्रहार किये वह, पर वहां पे घर गया हूं दो उसके बाद में करमें होने जाकी सब प क्रिया त्यजी करने का पृइस किया कि यह जो कॉ मुझे छो एग्जु को利 मृट हो बइस पहले संदेय नहीं चीए गरवालँ लेकिन बाद में हम लोगों ने पूछताज किया गया तो इसने अपने सारी चीजां एकसेप्ट किया है और इसे उसको आज गिरफतार करके जेल बोजा जा जा रहा है और इसको एकलाग विदिक करदा इसमें पीजाए इसमें मोटो सिर्फ प्रॉपर्टी इससर कि आया और जो भाई है उनके लड़का था ठीकिये विजूले सीकिएगी तु